आजकल रोज़ बारिश होती है तो ऐसे में मन करता है रोज़ कुछ चटपटा सा बनाया जाए, खाया जाए। तो आज मैंने सोचा कि vada pav बनाया जाए। तो vada pav बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक कप भरकर बेसन और बारीक वाला बेसन लेना है। इसमें मैंने डाल दिया आधा चम्मच हल्दी, स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच मैंने अजवाइन को हाथों से रगड़ के डाल दिया, जिससे इसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। तो जब भी आप vada pav बनाएं तो इसमें जो बेसन यूज़ होता है बिल्कुल बारीक वाला लेना चाहिए और इसे छन्नी से ज़रूर छान लें, जिससे कि इसमें कोई भी पार्टिकल्स वगैरह ना रहें और एकदम मतलब स्मूथ इसका मतलब जो बैटर होता है तैयार होना चाहिए। तो इसमें मैंने पानी डाला और इसे अच्छी तरह से मिक्स किया। तो बहुत ज़्यादा ये गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। तो अब इसे साइड में रख देंगे। इसका बैटर तैयार हो चुका है। अब चटनी बना लेते हैं। तो vada pav में दो तीन तरह की चटनियाँ साथ में सर्व की जाती हैं, हरी चटनी और लाल चटनी, साथ में मीठी चटनी। तो ये सारी चटनियों का ही कमाल होता है कि vada pav बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ मैंने धनिया डाला एक मुट्ठी, एक इंच टुकड़ा अदरक का, तीन चार कली लहसुन की, दो तीन हरी मिर्च, थोड़ा सा नींबू का रस, स्वाद के अनुसार नमक और पानी डाल के इसे बारीक पीस लिया है। तो हरी चटनी तैयार हो चुकी है। और ये हरी चटनी बहुत ज़्यादा मतलब गाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए, पतली नहीं होनी चाहिए, मीडियम थिकनेस वाली होती है। तो चटनी को साइड में रख देंगे और उसी मिक्सी के जार में दस से बारह कली मैंने लहसुन के डाले हैं, दो हरी मिर्च और साथ में मैंने एक से डेढ़ इंच टुकड़ा अदरक का लिया है, इसे डाल दिया और इसे भी ग्राइंड कर लेंगे और दरदरा ग्राइंड करेंगे। अगर आप चाहें तो इसे कूट भी सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये मतलब ढेंचा एक तरह से तैयार मैंने किया है। और ये जो vada pav में आलू की स्टफिंग होती है ना, उसमें इसे डाला जाता है बनाते समय, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो इसे आप ज़रूर मतलब स्किप नहीं करिएगा, ये स्टेप ज़रूर बनाइएगा। और साथ में दो चम्मच मैंने सरसों का तेल लिया। तेल आप कोई भी ले सकते हैं, उसे एक पैन में लिया है, गर्म किया, आधा चम्मच जीरा डाला और एक चम्मच राई डाल दिया मैंने और साथ में आठ दस कड़ी के पत्ते डाले और जो मैंने अदरक, हरी मिर्च, लहसुन को कूट कर रखा था उसे इसमें डाल दिया है और हल्का भून लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे जिससे कि आलू में बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा। तो इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। इसे हमें कच्चा ही रखना है, बहुत ज़्यादा पकाने से क्या होता है कि लहसुन और अदरक का जो टेस्ट है वो ख़त्म हो जाता है। अब इसमें पाँच छः मीडियम साइज़ के आलू को जो मैंने बॉयल करके अच्छी तरह से ठंडा कर लिया था उसे डाल दिया है। आलू ठंडा ही लीजिएगा क्योंकि ठंडे आलू से ये जो स्टफिंग होती है ना बिल्कुल स्मूथ बन के तैयार होती है। बिल्कुल इसमें भी कोई भी पीस आलू का खड़ा नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए। तो इसमें स्वाद के अनुसार मैंने नमक डाल दिया है और आलू का जो मैसर होता है ना उसी से मैंने इसे अच्छी तरह से मैश कर दिया है और धनिया का पत्ती इस पर डाल दिया है फ्रेश कटा हुआ, साथ में इसमें डाल दिया है मैंने नींबू का रस और अच्छी तरह से इसे भून कर रेडी कर लिया है। तो स्टफिंग भी तैयार हो चुकी है और इसे एक प्लेट में निकाल कर साइड में रख देंगे जिससे ये ठंडा हो जाए।
तो आप देख सकते हैं बिल्कुल वड़ा के अंदर जो आलू होता है, बिल्कुल उसी तरह की स्टफिंग मैंने बनाकर तैयार की है। तो चटनी भी रेडी हो गया, स्टफिंग भी रेडी हो गया, बेसन का बैटर भी रेडी हो गया। अब साथ में सूखी जो चटनी सर्व की जाती है ना लाल वाली, उसे तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा सूखा नारियल लिया है और दो चम्मच मैंने इसमें लिया है सफ़ेद तिल, तीन चार काश्मीरी लाल मिर्च मैंने ले ली है। अगर आपको तीखा थोड़ा चटनी खानी है तो इसमें जो तीखी वाली चटनी, अरे सॉरी, सूखी जो लाल मिर्च आती है तीखी वाली, उसे दो डाल दीजिए और इसे दो तीन मिनट तक धीमी आंच पे भून लेंगे और उसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ मैंने बैटर में डाला है जो बेसन का तैयार किया था, चुटकी भर सोडा और साथ में गर्म तेल एक चम्मच डाल के इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे। तो गर्म तेल डालने से क्या होता है कि जो इसके वड़े बनेंगे वो काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे। तो गर्म तेल एक से दो चम्मच आप ज़रूर डाल दीजिएगा। और यहाँ तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है तो इसमें हरी मिर्च को मैंने फ्राई कर लिया है, क्योंकि vada pav के साथ फ्राई किए हुए हरी मिर्च ज़रूर सर्व की जाती है और जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो हरी मिर्च को मैंने फ्राई कर लिया है और यहाँ मैंने पंद्रह से बीस कली लहसुन के लिए हैं, जिसे मैंने बीस से कट कर लिया था या इसे हल्का सा कूट लें क्योंकि ये फूटने का डर रहता है। तो मैंने मिर्च को भी बीच से कट किया था और लहसुन को कूट लिया था। तो लहसुन को भी मैंने फ्राई करके निकाल लिया है। तो जो ये सूखी वाली चटनी बनती है ना, उसमें ये लहसुन पड़ता है। तो लहसुन को मैंने छिला नहीं था, छिलके सही थी, इसे फ्राई कर लिया था। और हरी मिर्च के ऊपर मैंने थोड़ा सा नमक छिड़क दिया है। आप चाहे तो यहाँ थोड़ा सा चाट मसाला भी इसके ऊपर छिड़क सकते हैं। अब क्या करेंगे कि जो vada pav के साथ बेसन का चूरा जो सर्व किया जाता है ना, कुरकुरे से रहते हैं, उसे बना लेंगे। तो हाथों की उंगलियों को डिप करते हुए इस तरह से इसके ऊपर, तेल के ऊपर इस तरह से घुमाते हुए गिराएंगे, जैसा मैंने वीडियो में दिखाया इस तरह से करेंगे तो छोटे-छोटे बूंदी जैसे, मतलब पतले-पतले सेव जैसे ये बनकर रेडी हो जाते हैं और अच्छी तरह से इन्हें क्रिस्प होने तक तल लेंगे। और इससे क्या होता है कि जो vada pav होता है उसके ऊपर सर्व तो करते ही है, साथ में ये जो सूखी चटनी हम लोग लाल वाली बनाएंगे ना, उसमें भी इसे डालकर पीसा जाता है। तो ये देखिए, इसे मैंने बना लिया और इसे निकाल लेंगे। तो ये काफ़ी खाने में कुरकुरे से लगते हैं, आप ऐसे भी इसे मतलब खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। तो दूसरा बैच भी मैं इस तरह से आपको दिखा रही हूँ कैसे बनाकर इसे निकालना है। बहुत ही आसानी से बन जाता है, इसमें कोई शेप वगैरह हमें बनाना नहीं है, ईज़िली बन जाता है और फटाफट से इसे बनाकर आप तैयार कर लें। तो ये देखिए, यहाँ मैंने बेसन का चूरा रेडी कर लिया है। अब आइए सूखी वाली चटनी पीस कर तैयार कर लेते हैं। तो जो सारी चीज़ें मैंने भुनी थी वो सब ठंडी हो चुकी हैं और इसमें बेसन का जो चूरा है उसको भी डाल देंगे। और जो मोटे-मोटे पीसेस थे ना, मैंने उसे डाल दिया है और साथ में जो फ्राई किए हुए लहसुन थे उसे मैंने डाला है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे इसमें और नमक चूँकि बेसन में भी है, इसलिए हिसाब से ही डालेंगे मतलब देख लीजिएगा, उतना ही डालिएगा। और इसे दरदरा पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे बारीक नहीं पीसना होता है, ये देखिए। तो हमारी वड़ा पाव वाली जो लाल वाली चटनी होती है ना, तैयार हो गई है। वड़ा पाव आप कहीं का भी खाइए, चाहे दिल्ली का खाइए, चाहे मुंबई का खाइए, पर मुझे मुंबई का जो स्टाइल होता है, जो वड़ा पाव होता है, वैसा टेस्ट कहीं नहीं मिला है। मैंने वहाँ का खाया है, बहुत अच्छा टेस्ट होता है। और इसमें कोई भी मसाले वगैरह बहुत ज़्यादा नहीं पड़ते, सिंपल सी रेसिपी है और बहुत ही आसानी से बन जाता है। बस लगता है कि कई सारी चटनियाँ हैं और इतना बनाने में ताम झाम है, पर बिल्कुल भी नहीं है। आधा घंटा में अगर आपके पास सारी चीज़ें हैं तो आधा घंटा में ये बनकर रेडी हो जाता है। अब आलू भी अच्छी तरह से ठंडा हो गया है, इसके बॉल्स बना लेते हैं। तो मैंने नींबू के आकार के बॉल्स बनाए हैं, क्योंकि मेरे पास जो पाव है ना बहुत बड़े बड़े साइज़ का नहीं है। मैंने काफ़ी मतलब मार्केट में तीन चार दुकान देखा था तो मुझे छोटे साइज़ के पाव मिल रहे थे, बहुत बड़े साइज़ के नहीं मिल रहे थे, तो उसी साइज़ का मैंने यहाँ पे वड़ा बनाया है। अब इसे तल लेंगे। एक बार में तीन चार आसानी से तल जाएगा, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाला है कढ़ाई में। अगर आप की कढ़ाई बड़ी है या ज़्यादा तेल आपने डाला है तो छः सात भी आप एक साथ निकाल सकते हैं। तो ये देखिए, इसे जैसे नॉर्मली हम लोग पकौड़े वगैरह तलते हैं ना, बिल्कुल सेम उसी तरह से इसे फ्राई कर लेना है। और बहुत ही अच्छा इस पर अब देखिए कलर आ चुका है, अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब इसे निकाल लेंगे। तो ये देखिए, देखने में कितना टेस्टी लग रहा है और काफ़ी खूबसूरत भी लग रहा है छोटे छोटे से। तो ये देखिए, दूसरा बैच भी मैंने तैयार कर लिया है। तो इसी तरह से जितने भी मतलब बॉल्स मैंने आलू के बनाए हैं, सब फ्राई करके रख लेंगे। अब क्या करना है कि सारी चीज़ें रेडी हो चुकी हैं। पाव भी मैंने निकाल लिया। ये देखिए, इसी साइज़ का मुझे पाव मिला था, मतलब सेम साइज़ के नहीं मिल रहे थे, किसी में बड़े थे तो किसी में छोटे थे। तो मैंने कहा चलो ठीक है, वड़ा पाव बनाकर दिखाना ही है तो दिखा देते हैं, क्योंकि इस पाव की वजह से कितने दिन तक मैं वड़ा पाव नहीं बना पाऊँगी, तो इसलिए मैंने बना दिया। तो ये देखिए, बीच से कट कर लेंगे। तो आप देख लीजिएगा, मतलब मेरा बहुत अच्छा साइज़ थोड़ी ठीक नहीं है, इसलिए थोड़ा सा मतलब जो मेरा प्रेजेंटेशन है थोड़ा बहुत अच्छा नहीं आया है। तो इस तरह से कट करने के बाद इसके ऊपर चटनी लगाएंगे। तो जो मीठी वाली चटनी है ना, मैंने पहले से ही बना कर रखा था, तो वही मैंने इस पर लगा दिया। तो सबसे पहले हरी चटनी मैंने अच्छी तरह से लगाया है और इसके बाद जो मीठी वाली चटनी है इमली की, उसे लगा देंगे। और इसके ऊपर जो नारियल वाली सूखी चटनी लाल वाली है ना, उसे लगा देंगे। साथ में वड़ा रख देंगे। इस तरह से दो वड़ा मैंने रख दिया। फिर इसके ऊपर से जो नारियल वाली सूखी चटनी है उसे लगा देंगे। और दूसरे साइड भी जो पाव का होता है ना साइड दूसरा वाला, उसके ऊपर भी अच्छी तरह से धनिया की चटनी हरी वाली मैंने लगा दी है। अब इसे सर्व करेंगे हरी मिर्च जो फ्राई के करके मैंने रखा था ना उसके साथ। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मार्केट जैसा vada pav मैंने बनाकर तैयार किया है। आप ये ज़रूर बनाइएगा और हमें बताइएगा कि आपका vada pav कैसा बना, मेरा वीडियो कहाँ से आप देख रहे हैं, आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती है। बीच में थोड़ा गैप हो जाता है रेसिपीज़ डालने में क्योंकि तबीयत थोड़ी सी ऊपर नीचे हो जाती है तो वीडियो नहीं बनाती हूँ, तो उसके लिए सॉरी। तो ये देखिए, ये vada pav मैंने बनाकर तैयार किया है, आप ज़रूर बनाइए और लाइक करिए हमारे वीडियो को, कमेंट करिए, साथ में शेयर करिए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Take care and bye.